तो स्वागत है आपका अपने आपका अपने YouTube channel REVISION HUB में। तो चलिए हम आज हम डिस्कस करने वाले हैं मिल्खा सिंह जी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आने वाले सभी एग्ज़ामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह जी कौन थे? तो मिल्खा सिंह जी आ, क्या कौन थे? तो मिल्खा सिंह जी धावक थे। ठीक है दोस्तों, तो मिल्खा सिंह जी एक भारतीय धावक थे। इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका बी। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। अब अगला देखते हैं, मिल्खा सिंह जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो मिल्खा सिंह जी का जन्म गोविंदपुरा में हुआ था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। तो फैक्ट देख लेते हैं, मिल्खा सिंह जी का जन्म 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को गोविंदपुरा के एक सिख परिवार में हुआ था, जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, तीसरा है, मिल्खा सिंह जी का जन्म कब हुआ था? तो अभी मैंने आपको बताया मिल्खा सिंह जी का जन्म 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए। इससे जुड़ा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। भारत पाकिस्तान के विभाजन के दौरान वो अपने माता पिता व परिवार के सदस्य को खो देने के बाद शरणार्थी ट्रेन के द्वारा मिल्खा सिंह जी भारत आए थे। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह जी का निधन कब हुआ था? तो मिल्खा सिंह जी का निधन अभी कित कब हुआ था? 18 जून 2021 को। ठीक है, तो क्या है, मिल्खा सिंह जी का निधन 18 जून 2021 को रात की में आखिरी सांस पीएनजीआर अस्पताल में हुई, जो कि कहाँ है? चंडीगढ़ में। ठीक है, और इससे पहले 13 जून 2021 को उसकी पत्नी निर्मला कौर का भी कोरोना के चलते निधन हो गया था। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, मिल्खा सिंह जी के बेटे जीवा मिल्खा सिंह किस खेल का खिलाड़ी है? तो किस खेल का खिलाड़ी है मिल्खा सिंह जी के बेटे जीवा मिल्खा सिंह? तो गोल्फ का खिलाड़ी है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, मिल्खा सिंह जी की तीन पुत्री और एक पुत्र थे। ठीक है, और बेटा गोल्फ का खिलाड़ी है। और उसकी पत्नी की बात करें तो उसकी पत्नी निर्मला कौर 1955 में भारतीय वॉलीबॉल महिला वॉलीबॉल टीम की कप्तान रही थी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, फ्लाइंग सिख के नाम से किसे जाना जाता है? तो आप सभी जानते ही होंगे, फ्लाइंग सिख के नाम से मिल्खा सिंह जी को जाना जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं क्या है। 1960 में मिल्खा सिंह जी के पास पाकिस्तान से न्योता आया भारत पाकिस्तान एथलीट प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए। तो नेहरू जी के कहने पे मिल्खा सिंह जी लाहौर के स्टेडियम में जो रेस हुई उसमें भाग लिए और उन्होंने पाकिस्तान के सर्वश्रेष्ठ धावक अब्दुल खालिक को हरा दिया। यह देख के पाकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति आयूब खान ने उन्हें फ्लाइंग सिख की उपाधि दी। तभी से उनको फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, पुस्तक भाग मिल्खा भाग के लेखक कौन है? तो मिल्खा सिंह जी अपनी आत्मकथा भाग मिल्खा भाग के लेखक खुद स्वयं हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, फिल्म भाग मिल्खा भाग दो जो कि 2013 में बनी थी उसके निर्देशक कौन थे? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option number B, Rakesh Om Prakash Mehra, ठीक है दोस्तों। तो क्या है, उन 2013 में आई फिल्म भाग मिल्खा भाग के लेखक जो थे वो प्रसून जोशी थे, ठीक है। और अभिनेता फरहान अख्तर और अभिनेत्री सोनम कपूर थी, ठीक है। और 2014 में इकसठवें फिल्म राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जो हुआ था उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार भाग मिल्खा भाग को दिया गया था। और हाँ, कोरियोग्राफी के लिए भी राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार इस फिल्म को दिया गया था 2014 में ही, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लेखक निर्देशक कौन थे? राकेश ओम प्रकाश मेहरा, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला देख लेते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है। उन्नीस सौ अंठावन के राष्ट्रीय खेल में 440 गज रेस में स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है दोस्तों। और फिर उन्नीस सौ अंठावन में ही एशियाई खेल के 200 मीटर रेस में भी उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। उसके बाद उसी साल उन्नीस सौ अंठावन के एशियाई खेल में 400 मीटर रेस में भी उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है दोस्तों। अगला देख लेते हैं, अगला क्या है, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में उन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था, ठीक है। और उन्नीस सौ बासठ में देख लेते हैं, उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेल में 400 मीटर रेस में भी उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है दोस्तों। तो यही कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट थे मिल्खा सिंह जी के बारे में जो आने वाले एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। आने वाले सभी एग्ज़ाम में इनसे दो से तीन क्वेश्चन रहेंगे ही, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर करें और हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। धन्यवाद।